दोस्तों पंद्रह हज़ार एक ऐसा बजट रेंज है कि मिडिल क्लास के लोग भी इस प्राइस पॉइंट पर स्मार्टफोनों को इजीली अफोर्ड कर पाते हैं और फिफ्टीन थाउजेंड में काफ़ी सारे स्मार्टफोन मार्केट में अवेलेबल हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। लेकिन दोस्तों अगर आप कोई best feature loaded and latest smartphone buy करने का सोच रहे हैं जिसमें आपको किसी फीचर में कंप्रोमाइज़ करना ना पड़े, तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। इस वीडियो के अंदर रिसर्च एनालाइज रिव्यू करने के बाद ये टॉप थ्री स्मार्टफोन सेलेक्ट किए हैं अंडर फिफ्टीन थाउजेंड, जो कि आप लोगों के लिए बेटर वैल्यू फॉर मनी है। चलिए दोस्तों विदाउट टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। इस वीडियो का लाइक फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है इन्फिनिक्स की तरफ से जीरो फाइव जी। ये स्मार्टफोन आपको अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के देखने को मिल जाएगा। इन्फिनिक्स जीरो फाइव जी के अंदर आपको काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं। फिफ्टीन थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पर ये smartphone better value for money है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारे फीचर बता देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले पैनल के बारे में। I P S L C D six point seventy eight inch का आपको डिस्प्ले पैनल देखने को मिलता है, जिसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। एंड इसमें आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी वन थाउजेंड एट्टी आपको फाइव जी प्रोसेसर दिया गया है, जो कि एंड्रॉइड वर्जन ट्वेल्व पर बेस्ड है। एक्स ओ एस ट्वेल्व पर आपको रन करते हुए देखने को मिलेगा स्मार्टफोन। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है। Eight G B RAM two fifty six G B का आपको सिंगल वेरिएंट देखने को मिलता है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। पचास मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है। Quad L E D flash light का सेटअप दिया गया है। With four K thirty F P S में आप रियर कैमरे से मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा फ्रंट में दिया गया है। थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, ओ टी जी सपोर्ट करता है। साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट सेंसर है। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है एंड थर्टी थ्री what की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। नो डाउट दोस्तों स्मार्टफोन को डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं। प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से वैल्यू फॉर मनी है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। बैक और फ्रेम प्लास्टिक के हैं एंड टू हंड्रेड वन ग्राम का वेट है और एट पॉइंट वन एम एम की थिकनेस है। डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं इस स्मार्टफोन को, वैल्यू फॉर मनी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है शाओमी की तरफ से Redmi twelve five G। ये स्मार्टफोन भी अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के आता है। इसमें भी काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं, लाइक स्टेप बाय स्टेप सारे एक्सप्लेन कर देता हूँ। I P S L C D six point seventy nine inch का आपको डिस्प्ले पैनल दिया गया है नाइन्टी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। मीडियाटेक की तरफ से आपको Helio G eighty eight processor देखने को मिलता है। एंड्रॉइड वर्जन आपको थर्टीन पर देखने को मिलेगा। ट्वेल्व नैनोमीटर के साथ आता है। मी you I fourteen पर ये स्मार्टफोन रन करता है। Four G B RAM one twenty eight G B का आपको बेस वेरिएंट देखने को मिलता है। E double M C five point one type की स्टोरेज दी गई है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है। पचास मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है। एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगा पिक्सल का मैक्रो एंड एट मेगा पिक्सल का फ्रंट में सेल्फी कैमरा दिया गया है। थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, U S B type C two point O and साथ ही side mounted fingerprint sensor offer किया गया है। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है। एटीन what की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। इसमें आपको प्रीमियम फोर कलर स्कीम दी गई है। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें, बैक और फ्रेम आपको दोनों डिफरेंट देखने को मिलते हैं। फ्रेम प्लास्टिक का दिया गया है, बैक में ग्लास की लाइक पैनल दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड वन नाइन्टी एट पॉइंट फाइव ग्राम का वेट है स्मार्टफोन के अंदर, एट पॉइंट टू एम की थिकनेस देखने को मिलेगी।
डेफिनेटली इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। Xiaomi Redmi 12 under 15,000 में better value for money smartphone है। अब बात करते हैं इस लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है दोस्तों मोटोरोला की तरफ से मोटो जी फिफ्टी फोर। ये स्मार्टफोन भी आपको अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के देखने को मिल जाएगा। लेटेस्ट लॉन्च हुआ है फिफ्टीन थाउजेंड के अंडर मोटोरोला की तरफ से मोटो जी फिफ्टी फोर। फीचर भी आपको काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, जो कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो इसमें आपको I P S L C D six point five inch का डिस्प्ले पैनल दिया गया है, जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी सेवन थाउजेंड ट्वेंटी आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है, काफ़ी पावरफुल है, सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है, एंड्रॉइड वर्जन लेटेस्ट थर्टीन पर बेस्ड है। इसमें eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट देखने को मिलेगा। रियर पार्ट में डुअल कैमरा सेटअप है, पचास मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड है एंड फ्रंट में सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ओवरऑल फ्रंट से और रियर से दोनों ही कैमरे से आप ten eighty P by thirty F P S तक में मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्टीरियो स्पीकर्स भी दिए गए हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी ऑफर किया गया है, ओ टी सपोर्ट करता है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है स्मार्टफोन के अंदर। आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, बिग बैटरी, जिसकी वजह से आप अपने स्मार्टफोन को लॉन्ग टाइम तक यूज़ कर पाएंगे एंड साथ ही फास्टली चार्ज कर पाएंगे, बिकॉज आपको थर्टी थ्री what की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट भी दी गई है। इसमें प्रीमियम तीन कलर स्कीम दी गई हैं, midnight blue, pearl blue and mint green, जो कि आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। एंड बात करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो दोस्तों बैक और फ्रेम दोनों आपको प्लास्टिक के दिए गए हैं मोटोरोला मोटो जी फिफ्टी फोर के अंदर, एंड आपको ग्लास की प्रोटेक्शन डिस्प्ले के अंदर दी गई है। वन नाइन्टी टू ग्राम का वेट है और एट पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है। ओवरऑल स्मार्टफोन लाइट वेट, कॉम्पैक्ट और स्लिम है। और दोस्तों ये मोटोरोला का स्मार्टफोन है, तो इसमें डेफिनेटली आपको वाटर रेपेलेंट डिज़ाइन देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपको काफ़ी अच्छा लाइक स्मार्टफोन के अंदर सपोर्ट देखने को मिल जाता है, बिकॉज थोड़ा बहुत मोबाइल फ़ोन के ऊपर पानी गिर जाए तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। ओके, बाकी दोस्तों ये तीन स्मार्टफोन थे जो कि इस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा बेटर वैल्यू फॉर मनी है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पर, जो कि आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो, इसीलिए हमने टॉप थ्री स्मार्टफोन सेलेक्ट किए थे। ओके, बाकी आपकी जो भी प्रायोरिटी हो, आप अपने प्रायोरिटी के हिसाब से इन तीनों स्मार्टफोनों में से कोई सा स्मार्टफोन भी बाय कर सकते हैं। तीनों स्मार्टफोनों से रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी, वीडियो को लाइक कर देना। आप हमारे चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना।
बाकी मिलते हैं आपसे अगली और एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों bye bye and take care.